से Congress प्रत्याशी ने नामांकन वापस ले लिया है। आप bjp में शामिल हो सकते हैं अक्षय कांति बम। Indore से Congress ने अक्षय कांति बम को ही मैदान में उतारा था, लेकिन आज नामांकन वापसी का आखिरी दिन था और ठीक आप देख रहे हैं आज के दिन ही यहां पर अपना नाम वापस लिया है। और देखिए ये तस्वीर भी उनकी लगातार वायरल हो रही है जिसमें वो bjp नेता कैलाश विजयवर्गीय के साथ बैठे नजर आ रहे हैं और सीधा सीधा ये अटकलें और जोर पकड़ रही है कि वो जल्द bjp ज्वाइन कर सकते हैं।
Congress के सारे नेता और कार्यकर्ता, उनका विश्वास अब मोदी जी में है, भारतीय जनता पार्टी में है, विकास के लिए और जन कल्याण के लिए और अपने देश को आगे बढ़ाने के लिए। Congress की हालत ये हो गई कि अब उम्मीदवार भी नहीं रहना चाहते, कुछ तो शर्मा शर्मी में बने हैं, लेकिन Indore के उम्मीदवार ने आज भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर ली। अब ये Congress है कि जिसके उम्मीदवार का भी भरोसा अब Congress में नहीं है, मोदी जी में है, भारतीय जनता पार्टी में है, और इसलिए उन्होंने Congress छोड़ दी, क्योंकि Congress देश को विनाश की तरफ ले जा रही है और इसलिए Congress के उम्मीदवार भी अब पार्टी छोड़ रहे हैं, भाजपा में आ रहे हैं।
और मेरे सहयोगी विपिन श्रीवास्तव सीधा जुड़ रहे हैं भोपाल से। विपिन, अब जो होना था वो तो हो गया, लेकिन अब Congress के लिए ये कितना बड़ा नुकसान इसे कहा जाए?
ये देखिए, बिल्कुल पूजा, देखिए Congress लोकसभा चुनाव से पहले लगातार मुश्किल जो है, Congress की मुश्किलें लगातार खड़ी होती जा रही हैं। हमने देखा होगा कि लगातार जब कमलनाथ का गढ़ था वहां से bjp के कार्यकर्ता bjp ज्वाइन करते हैं, Congress के तमाम बड़े नेता, कार्यकर्ता, विधायक, पूर्व विधायक, सांसद कर चुके हैं। लेकिन देखिए Indore जैसी सीट से यहाँ से नामांकन जब वापसी करते हैं अक्षय कांति बम, तो ये एक बड़ा झटका Congress के लिए, क्योंकि Indore सीट से लगातार Congress यहाँ पर कोशिश कर रही थी कि इस बार मुकाबला अच्छे से हो और लगातार कोशिश भी की जा रही थी। लेकिन देखिए इससे पहले आज नामांकन के आखिरी दिन, वापसी के आखिरी दिन अचानक कैलाश विजयवर्गीय और रमेश मेंदोला, जो कि उनके वहाँ से Indore से विधायक हैं, और उनके साथ जब दिखाई नजर आते हैं और नामांकन जो है वो वापस ले लेते हैं, और यहाँ से उम्मीदें जो Congress की लगी हुई थी, उम्मीदों पर पूरी तरह पानी फिर जाता है। उम्मीद यही जताई जा रही क्योंकि अभी की स्थिति बताया जाए तो कैलाश विजयवर्गीय के साथ अक्षय कांति बम bjp कार्यालय Indore में बैठे हुए हैं, लेकिन मुझे लगता है कि इंतजार इस बात का है कि खुद मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव की मौजूदगी में ही उनको bjp की सदस्यता दिलाई जाए। उसका शायद इंतजार हो रहा है, थोड़ा वक्त लगेगा। इसके बाद उम्मीद यही जताई जा रही है कि Indore में ऐसा कुछ होने वाला है। लेकिन फिलहाल की स्थिति में एक बड़ा झटका congress के लिए माना जा रहा है और शंकर ललवानी जो कि दूसरी बार चुनावी मैदान में है, उनको टक्कर देने के लिए चुना गया था अक्षय कांति बम को, लेकिन अक्षय कांति बम ने जिस तरह से अपना नामांकन वापस लिया, यहां से राजनीति शुरू हो गई है। मुख्यमंत्री की बयान आप सुन चुके हैं कि उन मुख्यमंत्री ने ट्वीट करके कहा है कि bjp की जो कार्यशैली है या प्रधानमंत्री का जो काम है उसको तरीके से प्रेरित होकर ही bjp की तरफ तमाम बड़े नेता आते हैं, उन्हीं में से अक्षय कांति बम है, ये डॉक्टर मोहन यादव ने ट्वीट करके कहा है। लेकिन शिवराज सिंह चौहान भी यही कह रहे हैं कि bjp के साथ चलने के लिए हर कोई तैयार है और लेकिन congress के साथ कोई देना नहीं चाहता। इस तरह के बयान हो रहे हैं। लेकिन एक बात और सामने आ रही है कि कहीं ना कहीं एक congress ये आरोप लगा रही है कि प्रेशर पॉलिटिक्स यहाँ पर देखने को मिल रही है, क्योंकि प्रेशर का नतीजा है, क्योंकि इससे पहले अगर देखा जाए तो अक्षय कांति बम पर कुछ जमीन का भी मामला लगातार सुर्खियों में से कुछ दिन पहले आया था और उसके बाद उनके नामांकन पर भी कुछ असमंजस बरकरार हो गया था जिस वक्त नामांकन दाखिल कर रहे थे उससे पहले। लेकिन अब अचानक उन्होंने अपना नामांकन वापस ले लिया है। congress के लिए बड़ा झटका है, क्योंकि congress में लगातार जितने खजुराहो सीट का आपको याद ही होगा, जब खजुराहो में यहाँ पर इंडिया गठबंधन की एक सीट, एकमात्र सीट मध्य प्रदेश से चुनी गई थी, जहां पर मीरा यादव को चुनावी मैदान में खड़ा किया था, samajwadi party की तरफ से उनको उतारा गया था। लेकिन ठीक चुनाव के ठीक पहले जिस वक्त नामांकन की आखिरी तारीख भी निकल गई थी, वहां पर उनका नामांकन रद्द हो जाता है और पूरी तरह से खजुराहो सीट पर bjp के जो मध्य प्रदेश bjp के अध्यक्ष हैं वीडी शर्मा, यहां से चुनावी मैदान में, तो एक तरह से वहां पर जो मुकाबला था वो मुकाबला वहीं के वहीं खत्म होकर नजर आया, क्योंकि वहां के वोटिंग हो चुकी है। लेकिन अब Indore सीट पर जब सबकी नजरें थी, यहां पर अचानक ये स्थिति बन चुकी है। लेकिन एक बात और है कि अब यहां पर bjp तो ठीक है, लेकिन congress के पास मुझे लगता है कि कोई ऑप्शन अभी नहीं रह गया है, क्योंकि ज्यादातर कैंडिडेट उनमें से निर्दलीय हैं और हो सकता है कि अब congress अगला समर्थन जो है उन्हीं निर्दलियों में से या कुछ चुनिंदा पार्टियों में से जो मैदान में उतरे हैं, 19 के प्रत्याशी और हैं, उनमें से किसी को समर्थन दे सकती है। लेकिन इसको लेकर दिल्ली में कुछ बड़े नेता मंथन कर रहे हैं, तो भोपाल में भी इस पर चर्चाएं की जा रही है। लेकिन एक बड़ा झटका इसको माना जा रहा है, क्योंकि लगातार जहां congress में से लगातार बड़े बड़े नेता, पूर्व विधायक, विधायक तक छोड़ के जा चुके हैं, लेकिन ये एक बड़ा ऐसा वक्त होता है जब नामांकन के आखिरी दिन अचानक एक प्रत्याशी जो कि हाई प्रोफाइल सीट कह सकते हैं, औद्योगिक शहर कहलाता है Indore, यहां से एक प्रत्याशी congress का अगर छोड़कर जाता।
ठीक है, यानी ये जो सीट है बेहद मुश्किल हो गई है congress के लिए। नामांकन वापसी के आखिरी दिन ही उन्हीं के जो प्रत्याशी हैं वो किस तरह से पार्टी छोड़ देते हैं। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका विपिन इस तमाम जानकारी के लिए। और देखिए इसी बीच एक और बड़ी खबर सामने आ रही है, सारण सीट जो कि बिहार की हॉट सीट्स में से एक है।